कि जमकान का ना कके लोगों का मन बहुत है थोड़ा सी बात होगी तो उनको रहना एगा थोड़े सी बात हो गें तो वह एमोशन हो जाएंगे दूख हो जाएगा थोड़ाधे बात की उपर वह अफ्सेट हो जाएगे और और स्पेशली उनको रोना आना या दूख होना गुस्सा आना ऐसा ज्यादा होता है चुड़ी बात की ओपर भी तो उसके बारे में मैं आपको आज एक केस्टी बताने माला हूं तो आए हमारे चैनल में आपका स्वागत है मेरा नामें डॉक्टर दीपक केड़कर मैं मनुव विश्णी लोगों को भरती करते है इसारों के साथ में रिशारों के अलावा मेरे पास में अभी लड़की आई अभी वो जस्टेंथ पास हो गई उसको 11 में भी उसने एडमिशन लिया है और उसको बनना है आर्किटेक्ट अब उसको प्राब्लम है कि उसको कुछ भी बोल किसने तो वह एकदम एमोशनल हो जाएगे कि मुझे ऐसा क्यों बोला मुझे ऐसा क्यों डाटा मेरे को खाना खाने के लिए क्यों बोला बोला ने तो खाने के लिए क्यों नहीं बोला या उसको पढ़ाई कर तो उसको घुसा आजाएंगा या मुझे पढ़ाई कर ऐसा क्यो परेवे पानी की और वो continuous flow चालू है इतने बार मतलब दिन में 10-15 बार तो रो लेंगे फिर कोई मजा भी करेंगा दोस्त मजा करेंगे फ्रेंड्स लोग मजा करेंगे तो वहां भी उसको रोना आएगा और फिर वो जो है न वो problem हो जाता है क्योंकि फिर होता क्या है कि मुझे मतलब वो लड़की जो आए थी उसको रोना आ रहा है करके वो फिर friend circle में ने उसका अकली अकली बैठेंगी घर में भी ज़्यादा लोग उसको मतलब कुछ बात नहीं करेंगे कि उसको रोना आता है उस क्योंकि क्या करते है कि आए साव यह करके उसको champions कने इसको मत बोलो तो रोल हुक है सब्साइब हो यह जाता है जाए दो आया है दब डेखा कि रहिए इसा हुआ क्या है इससको क्यों हो रहा है इतन ईमोशनल क्यों है मतलब घुस्eli और रोना कुष्ण और रोना इसमें क्या ठीश हुआ कि चोंठा सब्सक्राइब काॉंसिल्इंग करना बड़ेगा आना पड़ेगा पॉचिंग लेना पड़ेगा है उसने आना चालू किया बार बार चर्चा करना चालू कर दिया जब हम खोदते गए तो तो कुछ मिलने रहा, फिर मैंने उसको भूनीज मेंने लौनीज केold, हपने लाईफ में उसको बोला कि तुम है पीच्छे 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 udah mission गा right arrival में जैसा भी वह 16 साल की थी तो आभ वह अपने की उमर 14 साल फिर 12 साल फिर 10 साल है 8 साल है लाट साल है तो एकदम उसने रोना चलू कर दिया हुआ क्या तो फिर उसने बता है कि आठ साल की जब वो थी और जब स्कूल में थी वो तो उसके जो टीचर थे उसको उसने कुछ से भी पूछा और पूछने की बाद में मतलब उसके इतना जोर से चिलना है वो और उसको इतना बड़ा इ बड़े बाप की बड़ी बेटी अभी क्या होंगा टीचर भी घबरा गया वो भी घबरा गई बच्चे सब हसरे और बड़ा सीन क्रियेट हो गया बाद में उसको बच्चे टीज करने लगे जान कुछ के कुछ कॉमेंट पास करने लगे और फिर उसको वो डर लगना और फि उसने interpretation अपने दिमाग में ऐसा लगाया कि वे मैं कमजोर हूँ, मैं इतनी अच्छी नहीं हूँ, मैं इतनी powerful नहीं हूँ, मैं सामना नहीं कर सकती है ऐसा कुछ, मुझे आता नहीं है, ऐसे एक अपने मन में, अपने बारे में ऐसे बात्चीत चालू किया, अपने subconscious mind में, अपन और जब ऐसा दिमाग में चालू है continuously, subconscious mind में ये पूरा बैठा हुआ है, तो फिर बाहर वो जो दिख रहा है, वो दिख रहा है, उसको मैं आपको hypnosis के session करने पड़ेगी, उसको subconscious mind में जो बैठा है, वो निकालना पड़ेगा, उसको मैंने sessions दिए, इसके hypnotism के, बार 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 उसको positive thoughts, positive visualization और वो scene बार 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 उसको मैंने imagine करने के लिए बोला, ऐसे कई scene फिर बाद में उसको बोला कि मैं imagine करो, कि जहां आपको ऐसा लग रहा था कि मैं कमजोरू और उसका सामना नहीं कर सकूँगी, वो scene वो imagine कर रही है और इधर relaxed बैठी हुई है, इधर hypnotized है, scene imagine कर रही हो और इधर hypnotized है, और relaxed बैठी हुई, मतलब यह मैंने उसका deconditioning कर दिया, hypnotism में और धिरे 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 अच्छी होने लगे, धाई तीन मेने के बाद में बहुत ही अच्छी results मिले, और parents ने आके उसको बोला, बहुत ही अच्छी है यह और मुझे thank you बोलके लोंगे वो निकल गए, तो ऐसा काफी बार ऐसा होता है कि बचपन में ऐसे कुछ घणना हो जैते है उसका असर, उसका impact, बड़ब्पन में होता है, हमको पता लगता नहीं है, और हमको समझता है कि हम आज जो है वह ऐवा ऐसा क्यों है, मेरा जो सुभाव है आज वह ऐसा क् है और हम सफर होते रहते हैं तो आज इतना ही आपको ये वीडियो अच्छा लागा तो जरूद सब्सक्राइब करो शेर करो लाइक करो आपके संबर्ख में ऐसे काफी सारे लोगों की बहुत इमोशनल है वो सेंसिटिव है तो अच्छे हो जाएंगे वो देख लेंगे कि उनके लाइफ में ऐसा क्या हुआ कि जिसके होज़े से आज हो सफर कर रहे थैंक्स फॉर वाचिंग थैंक्यू वेरी मुच